माँ दुर्गा के नौ रूपों में से Maa Shailputri को सबसे पहले पूजा जाता है। चलिए जानते हैं इसके पीछे की कहानी। Maa Shailputri माँ पार्वती का ही रूप है। पिछले जन्म में माँ पार्वती ने माँ सती के रूप में शिवजी से शादी करी थी और माँ सती के पिता इस बात से बहुत नाराज़ थे और फिर उन्होंने बहुत बुरा भला बोला माँ सती को शिव जी के लिए। तो ये बात माँ सती से सही नहीं गई कि उनके पति को कोई इतना बुरा भला बोले, तो उन्होंने यज्ञ की आग में अपने आप को जला दिया और उसके बाद पर्वतराज के घर माँ सती ने Maa Shailputri के रूप में जन्म लिया। शैलपुत्री भी उनको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि शैल मतलब पर्वत और पुत्री मतलब बेटी, शैलपुत्री पर्वत की बेटी। और Maa Shailputri के अंदर सारे पहाड़, पर्वत, नदी, समंदर समाते हैं, इसीलिए उनको मदर नेचर भी बोला जाता है। और Maa Shailputri के एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे हाथ में कमल, जो कि ये रिप्रेजेंट करता है कि Maa Shailputri शक्ति और शांति दोनों का प्रतीक है। और Maa Shailputri की पूजा करने से शक्ति और शांति दोनों मिलती है। बोलो जय।